एक काफी कमाल का और यूनिक सा रोम का अपडेट आया है हमारे रेडमी के नोट 5 प्रो के लिए जिसे फिलाल में कुछ टाइम से यूज कर रहा हूं और यह आपको बिल्कुली यूनिक सा जो लूप प्रोवाइट करता है और सासर काफी अच्छे चीज़ा आपको यहां पर प्रोट यूज के लिए आता है अगलो यूरीवन आई एम एम एमके एंड वाचिंग टेक आफिस और इस वीडियो में बात करने वाले है देसेंडेंट रोम के अपडेट के बारे में जो कि हमारे रेडमी के नोट 5 प्रो के लिए अवेलेवाल है और रेटी मैंने रिवीव कर दिया है रेडमी के नोट 4 डिवास के लिए और यहां पर आवाई आ गया है 5 प्रो के लिए देखते हैं कि नोट 7 प्रो के लिए कब तक आता है और इसके अंदर काफी कमाल के चींज किये गए हैं जो कि इस वीडियो में आपको सो करने वाला हूं तो यहां पर आपको मीजखे खास लग रहे हैं जो कि हर एक नेम के साथ अटैच हैं तो बहुत अब्रम है से लोग है जो कि हर एक नेम के साथ न cały icon प्रोवाइट करते हैं यहां पर हर एक्रिवाइस के लिए developed का position पहले से इनेवल रहता है तो यहां पर करने जरूत नहीं है आलिकर इसके देसcl करने कि सोच रहे हैं तो यहाँ भी प्रॉब्लम आपको से देखने को नहीं मिलता है काफी अच्छे ओप्सन देखने को मिलते हैं जैसे कि जो मेडिया प्रोस मेडिया यहां पर इने वाल्यूम पैनल उसके आप मुजिक कंट्रोल के नए ओप्सन भी देख सकते हो और यहां पर जितने भी है सब को पर नए आइकन यूज किये गए जो के रियली में काफे ब्यू और यहां पर आपको प्रोस देखने को मिल लाते हैं जो कि आप चाहो तो यहां पर इनेवल कर सकते हो कोई भी दिकत नहीं आए कि महें पर आएकन आपको मिलता है फॉन्ट मिल लाते हैं कलर से और डाकवूट अप्लाइग करने पे और इस लोंग के जो ब्यूटिफुल लग आपको यह वीडियो काफी जड़ा पसामने आ रहा है तो इसी तरह की मौर इंट्रेसिंग वीडियो के लिए प्रोस चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना है और नोट्योकेशन को इनेवल कर लेना है बेल अगन पर क्लिक करके ताकि इसी तरह की इन्फोर्मेटिव वीडियो आपको जो इवरी टाइम मिल सके और आप उसका फुल बेनेफिट ले पाओ नेफ बढ़ जाती है यहां आएक रात है तो यह काफी इंट्रेसिंग आपको फीचर्स मिलता है वह है इनेवल की वेस पैनल ऑनली तो अभी के लिए आपको पैनल कुछ इस टाइप का अलार्म है यहां पर साइसिंग मिल जाता है और वन बहत का पीघिन को मिलता है और चाहिं जिखाई देखा करते ही मैसेज दिखाए देगा brightness slider है Wi-Fi है मुआल नेटरोग है Bluetooth है D&D है Flash Auto brightness और यहां पर एरोग लेन तो यह सारे ओप्सन देहने को मिलते हैं जो कि बिल्कुली अलग सा यूनिक सा look दिखाता है जो कि अब तक किसी भी रोम के लिए प्रवाइट नहीं किया गया है वहीं पर आप इसे off कर देते हो तो फिर से simple सा है जो लुक दिखने को मिल जाएगा आपके device के अंदर और यहां पर thumb UI जो कि 1EY के एक पर यहां पर देखने को मिल जाएगा जो कि हर जगह अप्लाय होता है और देखने में काफी ज़्यादा अच्छा लगता है आपके च्वाइस आपको यूज करना या नहीं तो इस ऑग भी आप कर सकते हो वहीप आपको मिलता है tap to back up और lock screen display में काफी stuff option ambient back up double tap का और यहाँ पे enable clock flow और बागे दर lockdown वगरा के option भी देखनी को मिलते हैं advance के अंदर आपको मिल जाता है hands pick up back up और pocket का भी option और यहाँ पे ambient music tracker भी मिलता है तो काफी अच्छे-खाचे option आपको lock से related को मिल जाता है बैरती ज्यादा तो मैंने यूज नहीं किया है बर जितना भी यूज किया है काफी अच्छा लगा है तो privacy related काफी अच्छा improvement है यहाँ पर किया गया है बाइडिफॉल्ट यहाँ पर जो open camera यूज किया गया या फिर आप जो भी यूज करना चाहते वह आप डाल सकते हो तो gcam अगर आप यूज कर सकते हो जो कि perfect suitable होगा तो तो आप photos वगरा किलिक करवा गए कोई भी इसूज नहीं आएगा लेकिन जो मैं camera यूज कर रहा हूं यह से support नहीं कर रहा है तो supportable camera की जरूत परने वाली है वहाँ पर आपकर आप इसे root करने वाले हो तो आपका net safety बिल नोई सूज और यहाँ पर आपको recorder मिल जाता है जो कि बिल्कुली अलग look में आपको दिखाई देता है तो यहाँ पर आप इसके settings पर जाते हो तो आपको देशने को मिल जाता है और सबसे ज़्यादा बेटर मुझे लगता है इसका volume panel जो कि बिल्कुली me wise जैसा ही है बट उससे भी काफी ज़्यादा बेटर सा feel देता है तो यह room आपके daily life में जो बिल्कुली perfect सा भीत होगा अगर आप use करना चाहते हो तो क्योंकि आप सब कुछ perfect और accurate मिलता है सासर performance भी notification को enable कर लेना है ताकि आपको every time rooms और बाके दर चीजों की details मिल सकें तो मिलते हैं एक वीडियो में कुछ खास special लेकर तब तक लिए बाबाए